हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप सभी को अपवर्त और अपवर्तक के बारे में जानकारी देंगे। बहुत से लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि अपवर्त क्या है, अपवर्तक क्या है। दो उदाहरणों के द्वारा हम आप सभी को समझाने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम अपवर्तक के बारे में बताएँगे। अपवर्तक, आइए देखते हैं अपवर्तक क्या होता है। अपवर्तक, इसको गुणनखंड भी कहते हैं, गुणनखंड, गुणनखंड। और इसे हम अंग्रेजी में मल् इसे हम अंग्रेजी में factor कहते हैं। तो आशा करता हूं कि इन तीनों नामों से आप सब परिचित हो, हो गए होंगे। और अब देखिए 16 का अपवर्त निकालना है। किसी संख्या का अपवर्तक निकालने के लिए उसमें हम एक, दो, तीन, चार इत्यादि संख्याओं से भाग देते हैं। तो जो संख्याएं जिससे वो कट जाता है वही उसकी अपवर्तक संख्याएं कहलाती हैं। और अपवर्त ज्ञात करने के लिए हम एक, दो, तीन, चार से उसमें गुणा करते हैं तो जितना आता है वही उसका अपवर्त कहलाता है। अब आइए इसका हम अपवर्तक निकालते हैं। सोलह का संख्या ये सोलह हमारी है, सोलह का अपवर्तक यानी गुणनखंड अपवर्तक। अब ये इसका होगा, हम हमने बताया कि इसमें एक, दो, तीन से भाग दें, जिससे यह कट जाए वही इसकी अपवर्तक होंगी। एक तो सबका अपवर्तक होगा क्योंकि प्रत्येक संख्या एक से कट जाती है, तो इसका अपवर्तक एक होगा। दो से भी ये कटेगा तो इसका अपवर्तक दो भी होगा। तीन से नहीं कटेगा इसलिए इसका अपवर्तक तीन नहीं होगा। चार से भी कट जाएगा, इसका अपवर्तक चार भी होगा। पांच से नहीं कटेगा, छह से नहीं कटेगा, सात से भी नहीं कटेगा, आठ से कट जाएगा इसलिए आठ भी इसका अपवर्तक होगा। इसके बाद किसी संख्या से नहीं कटेगा, कोई संख्या खुद से कटती है इसलिए वह खुद का अपवर्तक होती है। तो सोलह सोलह का अपवर्तक होगा। इस तरीके से यदि किसी भी संख्या का अपवर्तक ज्ञात करना है तो हम उसमें क्रमशः एक, दो, तीन, चार से भाग देते जाते हैं और जिससे वह कट जाता है वही उस संख्या की अपवर्तक संख्या कहलाती है। तो आशा करता हूं कि आप सभी अब अपवर्तक के बारे में समझ गए होंगे। इसको गुणनखंड भी कहते हैं, यानी ये एक, दो, चार, आठ, सोलह, ये सोलह का गुणनखंड है। जिन जिन संख्याओं से सोलह विभाजित हो जाएंगी वे संख्याएं इसका गुणनखंड कहलाती हैं। अब आइए हम आप सभी को बताते हैं कि अपवर्त क्या होता है। अपवर्त्य, अपवर्त्य इसको अंग्रेजी, इसको हिंदी, इसका और नाम है गुणज। अपवर्त्य इसको गुणज भी कहते हैं, गुणज।
यानी गुणा करने से जो उत्पन्न होता है, उसे हम अपवर्त्य कहते हैं और इसको अंग्रेज़ी में मल्टीपुल कहते हैं। M U L T I P L E. तो आशा करता हूँ कि अपवर्त के नाम से परिचित होंगे, चाहे अपवर्त कहा जाए, चाहे गुणज कहा जाए, चाहे मल्टीपल कहा जाए, सब एक ही बातें हैं। अब किसी संख्या का मल्टीपल ज्ञात करने के लिए उसमें हम एक, दो, तीन से गुणा करते चले जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, जितना अपवर्त निकालना हो उतने अपवर्त हम निकाल लेंगे। तो ये सोलह का सोलह का अपवर्त्य या सोलह का गुणज कहा जाए, अपवर्त्य बराबर। अब इसमें एक से गुणा करेंगे तो सोलह होगा, दो से गुणा करेंगे तो बत्तीस होगा, तीन से गुणा करेंगे अड़तालीस होगा, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चौके चौसठ। इस तरीके से जितनी भी संख्याएँ कहा जाए, हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह इत्यादि गुणा करते चले जाते हैं, यानी उसका पहाड़ा पढ़ते चले जाते हैं, दी गई संख्या का अपवर्त या गुणज या मल्टीपल संख्याएँ मालूम हो जाती हैं। तो आसान भाषा में हम कह लें, यदि एक, दो, तीन, चार से भाग देने पर जो संख्याएँ जिससे वो कटती है, वो उसकी अपवर्तक कहलाती हैं, और एक, दो, तीन, चार से गुणा करने पर जो संख्याएँ प्राप्त हो जाती हैं, वे उसकी अपवर्त संख्याएँ कहलाती हैं। अब आइए हम चौबीस का अपवर्त निकाल लें। चौबीस, सबसे पहले अपवर्तक निकालते हैं। चौबीस का अपवर्तक अपवर्तक यानी इसका गुणनखंड, इसको गुणनखंड भी कहा जाए तब भी, अपवर्तक कहा जाए तब भी, और factor कहा जाए तब भी एक ही बातें हैं। अपवर्तक तो चौबीस एक से कट जाएगा तो एक होगा, दो से भी कट जाएगा तो दो इसका अपवर्तक होगा, तीन से भी कटेगा, हम भाग दे करके देख लेंगे, जिससे जिससे ये कटेगा वही उसकी अपवर्तक संख्याएँ होंगी, और सभी चौबीस या उससे छोटी संख्याएँ ही उसकी अपवर्तक संख्याएँ होंगी। चौबीस से बड़ी अपवर्तक संख्या नहीं हो सकती है। अब ये चार से भी कटेगा क्योंकि चार छक चौबीस, पाँच से नहीं कटेगा, छह से भी कट जाएगा, छह चौक चौबीस होता है। इसके बाद ये आठ से कटेगा, आठ त्रिक चौबीस, नौ से नहीं कटेगा, दस से नहीं कटेगा, फिर बारह से कटेगा, बारह दूनी चौबीस। अब फिर चौबीस इसका खुद अपवर्तक होगा, यहाँ पर चौबीस भी लिख देंगे। तो इस तरीके से एक दो तीन चार छः आठ बारह चौबीस इत्यादि इसकी अपवर्तक संख्याएँ हैं, माने इसके गुणनखंड हैं। अब हम इसका अपवर्त ज्ञात करेंगे। चौबीस, यहाँ देखिए चौबीस का अपवर्त्य, अपवर्त्य अब इसमें एक, दो, तीन, चार से गुणा करते चले जाते हैं, जितना आएगा वही इसका अपवर्त कहलाएगा। चौबीस का गुणा जब एक में करेंगे, चौबीस इक्कीस, चौबीस, यानी चौबीस का हम पहाड़ा पढ़ते चले जाएँगे। चौबीस चौबीस दूनी अड़तालीस हो जाएगा, चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस चौकी छियानवे इत्यादि इस तरीके से हम गुणा करे चले जाएँगे तो इसकी अपवर्त संख्याएँ मालूम हो जाएँगी। तो इस तरीके से हम दी गई संख्या का अपवर्त और अपवर्तक संख्या ज्ञात कर लेते हैं। और अपवर्तक क्या है, अपवर्त क्या है, आशा करता हूं कि आपकी समझ में आ गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।